आपने लाइन तो जरूर सुनी होगी कि हमारी बेटियां बेटों से कम है क्या हाला कि एक बार फिर बेटियों ने साबित कर दिया है और भारत की इस बेटी ने ब्रह्मांड सुन्दरी बनने का खिताब हासिल किया है हरना सिंद जो पंजाब की रहने वाली है 21 वर्स की उम्र में उनको ब्रह्मांड सुन्दरी बनने का खिताब मिला है हरना सिंद वैसे तो पढ़ाई करती है और साथ ही साथ मॉडल भी है लेकिन अब वह चर्चा में इसलिए है क्योंकि उनके सिर पर जो ताज सजा है वो ताज है ब्रह्मांड सुन्दरी का ब्रह्मांड सुन्दरी यानि मिस यूनिवर्स भारत को 21 साल के बाद ब्रह्मांड स चर्चा में ब्रह्मांड सुन्दरी बनी थी वो थी सुस्मिता सेंद और उसके 6 साल बाद यानि की वर्स 2000 में लारा दत्ता को यह खिताब हासिल हुआ था 2000 के बाद से अब तक 2013 तक भारत को इसमें कोई भी सफलता हाथ नहीं मिली थी और भारत से कोई भी ब्रह्मांड संद हरनास सिंदू के नाज में जैसे की नाज सामिल है वैसे ही उन्होंने उस नाम को अपने चलितराज करके दिखा दिया है और कहीं न कहीं सोचल मीडिया से लेके पूरे दुनिया में इस वकिस नाम की चर्चा जोरो सोरे सो हो रही आपकों कुछ खास बात बता दें कि वर्स 2000 में जब मिस यूनिवर्स का खिताब लारा दत्ता को मिला था उस समय अगर बात करें तो उस समय हरनास सिंदू पैदा हुई होगी क्योंकि ठीक 21 साल बाद और हरनास सिंदू की उम्र भी 21 साल है जो लोग यह सोचते हैं कि यह ब्रह्मान सिंदू का खिताब सिर्फ सुंदर्ता के कारण मिलता है तो उन्हें हम बता दें कि ब्रह्मान सिंदू का खिताब Beauty with Brain को मिलता है Beauty with Brain का मतलब यह होता है कि सुंदर्ता तो आपकी देखी जाती है साथ ही साथ आपका मस्ति भी देखा जाता है भारत की हरनास सिंदू असी देशों के बीच में चैनित होकर आई है और ब्रह्मान सिंदू ब्रह्मान सुंदरी का खिताब अपने नाम किया है हाला कि हम आपको एक बात बता दें वहाँ पर कुछ ऐसे सवाल भी पूछे जाते हैं जिनके जवाब काफी कटिन होते हैं हरनास सिंदू से जलवायू के संबन में और युवाओं के उपर दबाव के उपर के लेकर दो सवाल पूछे गए थे जिसके जवाब से वहां के आयोजयक्त संतुष्ट हुए और आखिरकार हरनास सिंदू को ये तमगा मिल गया ब्रह्मान्ड सुंद्री बनी इस यूती की उम्र महाज 21 साल है 21 साल की उम्र में इस यूती ने जो कमाल किया है जिसके चर्चा भारत ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में हो रही है और कहीं न कहीं भारत में ब्रह्मान्ड सुंद्री के इस खिताब का जो अकाल पड़ा था पुसाकाल को इस यूती ने दूर कर दिया है या यूती इस वक्त सोचल मीडिया पर काफी ज़्यादा चर्चाम है